Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर फोर्टी सिक्स, ठीक है? टेंथ क्लास की है बेटा, विज्ञान सब्जेक्ट की है, उन्नीस तारीख यानी कि मंडे की आपकी ये वर्कशीट है, जिसमें आज हम करेंगे अव्यवस्थित से व्यवस्थित करना आधुनिक आवर्त सारणी। अभी तक आपने आवर्त सारणी पढ़ी बेटा, ठीक है? आज हम आधुनिक आवर्त सारणी पढ़ेंगे क्योंकि उसमें भी कुछ त्रुटियाँ थी, कुछ सीमाएँ थी, उसकी आपने पढ़ी थी तीन जो मेंडलीव की थी, ठीक है? तो उनको सुधारा गया है और उसके बाद जो हमें आवर्त सारणी मिली है उसको नाम दिया गया आधुनिक आवर्त सारणी का। तो चलिए स्टार्ट करते बेटा, ये आपकी कुछ आवर्त सारणी है जो यहाँ पर दिखाई गई है, ठीक है? पहले पढ़ लेते हैं है क्या। तो वैज्ञानिक के पूर्व मतानुसार तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु द्रव्यमान का आवर्त फलन होते हैं। हम ये जानते हैं कि जो आवर्त सारणी थी पहले बेटा, वो किस तरीके से उसको डिवाइड किया गया, उसके गुणधर्म परमाणु द्रव्यमान के आधारों पर, ठीक है, उसको वर्गीकृत किया गया सभी तत्वों को। इस अनुमान के आधार पर मेंडलीफ ने तब तक के ज्ञात तिरसठ तत्वों को आवर्त सारणी में संयोजित किया। तो जब तक तिरसठ तत्व ज्ञात थे तो उसने उनको संयोजित कर दिया था उसमें, ठीक है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कुछ तत्वों व समस्थानिकों की स्थिति को स्पष्ट नहीं किया गया था, तदनुसार इस आवर्त सारणी में परिवर्तन किया गया। तो बेटा ये उसकी कुछ कमी थी कि वो क्या नहीं कर पाया था, कुछ तत्वों के जो समस्थानिक थे, क्योंकि समस्थानिक में क्या होता है बेटा, परमाणु द्रव्यमान अलग होता है, तो वो उनके लिए क्या हुआ था, उनके स्थान को वो डिसाइड नहीं कर पाया था कि वो कैसे करे, अब उनको अलग अलग कैसे डिसाइड करे, ठीक है। तो उसी के लिए नई सारणी का मतलब कि उसमें फिर से क्या चलती रही, खोज चलती रही कि किस तरीके से वर्गीकृत किया जाए, तो कुछ मतलब कि उसमें धीरे धीरे परिवर्तन किए गए, ठीक है। तो सन 1913 में हेनरी मोजले ने इन त्रुटियों का समाधान किया और आधुनिक आवर्त सारणी का निर्माण किया, ठीक है। तो इसी को आधुनिक आवर्त सारणी नियम के नाम से जाना गया, जिस मतलब कि नियम पर उन्होंने क्या किया, अपनी इस आवर्त सारणी को वर्गीकृत किया। और ये है बेटा हेनरी मोजले, ठीक है, जिन्होंने इसको किया है। अब बेटा वो नियम क्या था, आधुनिक आवर्त नियम, जिसके आधार पर ये अपनी आवर्त सारणी जो है वर्गीकृत की गई। आधुनिक आवर्त नियम के आधार पर किया गया जो क्या है, इस प्रकार वर्णित किया गया है। तत्वों के गुणधर्म उनकी परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं। हमने पहले क्या था, परमाणु द्रव्यमान का आवर्त फलन होते, लेकिन इन्होंने क्या बताया कि परमाणु संख्या का आवर्त फलन होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, दोनों में डिफरेंस क्या है बेटा, परमाणु संख्या और परमाणु द्रव्यमान का, ठीक है, मेंडलीफ और हेनरी मोजले की आवर्त सारणी में, ठीक है। और वो आवर्त सारणी थी, ये आधुनिक आवर्त सारणी है। परमाणु संख्या में हमें परमाणु के नाभिक में स्थित प्रोटॉनों की संख्या का पता चलता है। वह एक तत्व से दूसरे तत्व तक बढ़ने पर इस संख्या में एक की बढ़ोतरी होती है। तो बेटा देखो, परमाणु संख्या से हमें क्या पता चलता है कि उस परमाणु के नाभिक में, ठीक है, एक परमाणु है, परमाणु के बीच में एक नाभिक होता है, उस परमाणु के नाभिक में कितने प्रोटॉन हैं उनकी संख्या का पता चलता है परमाणु संख्या से, ठीक है। और जब हम एक तत्व से दूसरे तत्व के पास जाते हैं तो वो परमाणु संख्या एक से बढ़कर दो होती है बस, मतलब एक ही बढ़ती है, ठीक है। पहले मान लो इसकी एक थी तो ये दो होगी, तीसरे में क्या होगी, तीन हो जाएगी, मतलब एक एक से बढ़ती है, वो ऐसे नहीं बढ़ती जैसे कि हमारा परमाणु द्रव्यमान बढ़ रहा था। हाइड्रोजन का क्या था बेटा, वन था, हीलियम का चार हो गया था एकदम से, ठीक है, और फिर लिथियम का सात हो गया, तो इस तरीके से बढ़ रहा था। लेकिन उसमें क्या है, सिर्फ एक ही बढ़ेगा, एक के बाद दो, दो के बाद तीन। तो हमें प्रोटोनों की संख्या पता चल रही थी वहाँ से। तो तत्वों को उनकी परमाणु संख्या के आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर जो वर्गीकरण प्राप्त हुआ उसे आधुनिक आवर्त सारणी कहा जाता है। तो प्रोटोनों की संख्या के आधार पर जब वर्गीकरण हुआ तो उसको क्या बोला गया, आधुनिक आवर्त सारणी, ठीक है। यानी कि उसको प्रोटॉन की संख्या पर, प्रोटॉन किससे डिनोट किए जाते हैं, परमाणु संख्या को जेड से डिनोट किया जाता है, ठीक है, उसे आधुनिक आवर्त सारणी कहा जाता है। अब बेटा तत्व जिनकी परमाणु संख्या समान परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न होता है, अब आगे खत्म है बेटा, इन्होंने दिया नहीं है, लेकिन इसके इनका क्या कहने का मतलब है यहाँ पर कि अब हमने ये तो देख लिया कि परमाणु संख्या से इन्होंने वर्गीकृत कर दिया, लेकिन अब हमने समस्थानिक पढ़े थे। समस्थानिक का मतलब क्या होता है बेटा, जैसे कार्बन है, ठीक है, कार्बन बारह होता है और कार्बन चौदह होता है, ठीक है, लेकिन इनका जो परमाणु संख्या होती है वो तो छः ही होती है, ठीक है, और ये परमाणु द्रव्यमान इनका बदल जाता है। तो इनको भी क्या हुआ, एक ही स्थान पर रखा गया। क्यों? क्योंकि क्या हुआ बेटा, इसका परमाणु संख्या तो एक ही है और परमाणु संख्या के आधार पर वर्गीकृत किया गया तो दोनों की एक ही है तो वो एक ही स्थान पर आएँगे समस्थानिक। तो यही कहना चाह रहे हैं कि तत्व जिनकी परमाणु संख्या समान है परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न होता है उनको भी एक ही स्थान पर रखा गया और इनको समस्थानिक इसीलिए बोला गया है क्योंकि एक ही स्थान पर रखा गया है, ठीक है, तो इनको समस्थानिक बोलते हैं। और ये बेटा आपकी क्या है, आवर्त सारणी है, जिसमें देखो आपने अब तक जो जो पढ़ा है मैं वो बता देती हूँ, बाकी आप धीरे धीरे समझते जाना। ये बेटा देखो ये क्या है, हीलियम, नियोन, ऑर्गन, मतलब जिनका जो बाह्य कक्ष है वो क्या है, कंप्लीट है, इलेक्ट्रॉन कंप्लीट है, यानी कि उत्कृष्ट गैस विन्यास इन्होंने प्राप्त कर लिया है, तो ये वो गैसेज हैं, ठीक है, उत्कृष्ट गैसेज। अब बेटा ये देखो कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये सब क्या है, अधातु। आप धातु एवं अधातु चैप्टर पढ़ चुके हो, तो ये हमारी सारी क्या है, अधातु, ठीक है। फिर ये जर्मेनियम, जर्मेनियम, सिलिकॉन, आर्सेनिक, ठीक है, ये सारे क्या है हमारे उपधातु। और इसके अलावा आप पढ़ चुके हो धातुओं के बारे में बेटा, तो धातुएं कौन सी थी, जिंक था आपका, एल्यूमिनियम था, ठीक है, ये सारे आपके क्या थे, धातुएं थी, ठीक है। तो ये धातुएं पढ़ ली, बाकी जो बच गए हैं बेटा इसमें वो आप धीरे धीरे पढ़ते जाओगे तो तब आपको याद हो जाएँगे, ठीक है।
अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं बेटा। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि आधुनिक आवर्त सारणी का निर्माण किसने किया? तो किसने किया बेटा? हेनरी मोजले ने किया। तो आप यहाँ से लिख दोगे किसने किया है बेटा? हेनरी मोजले ने। ओके, अब नेक्स्ट क्या है? आधुनिक आवर्त नियम क्या है? तो हमने अभी कहा कि परमाणु संख्या के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। तो क्या लिखोगे? तत्वों के गुणधर्म उनकी परमाणु संख्या का आवर्त फलन होते हैं। तो ये आपका क्या है? आधुनिक आवर्त नियम है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी की तीन त्रुटियों का समाधान आधुनिक आवर्त सारणी में किया गया है। ये त्रुटियां या सीमाएं क्या थी लिखिए। तो बेटा चलिए इसका क्वेश्चन करते हैं, हमने अपनी लास्ट वर्कशीट में भी किया था। तो बेटा देखो फर्स्ट क्या लिखोगे आप? मेंडलीफ अपनी आवर्त सारणी में हाइड्रोजन की सही स्थिति का पता नहीं लगा सके क्योंकि हाइड्रोजन के गुणधर्म अक्षार व धा, अक्षार धातु व हैलोजन दोनों से मिलते थे। एक तो पॉइंट ये था, एक त्रुटि तो ये हो गई बेटा। दूसरी त्रुटि क्या थी? यदि परमाणु संख्या को आधार माना जाए तो परमाणु संख्या नहीं बेटा, क्योंकि उन्होंने किसको माना था? द्रव्यमान को। तो आप यहाँ पर लिख दोगे परमाणु द्रव्यमान, ठीक है। तो परमाणु द्रव्यमान को आधार माना जाए, ठीक है, तो परमाणु, ये सही कर लेना बेटा, ठीक है, ये न है। परमाणु द्रव्यमान को आधार माना जाए तो एक ही तत्व के समस्थानिकों को अलग अलग स्थान पर रखा जाएगा, जिससे आवर्त सारणी अव्यवस्थित थी। तो इसका भी समाधान किया। तीसरा बेटा क्या था कि एक तत्व से दूसरे तत्व बढ़ने में भी परमाणु द्रव्यमान नियमित रूप से नहीं बढ़ता, एक ये था। तो ये तीन त्रुटियां थी जो आपको लिखनी है, जिनका समाधान किया गया। अब बेटा फोर्थ क्वेश्चन क्या है? आधुनिक आवर्त सारणी में समस्थानिकों की स्थिति कैसी है, ठीक है, तो किस तरीके से उनको रखा गया, क्योंकि यही एक त्रुटि थी, तो कैसे रखा गया बेटा? बेटा आधुनिक आवर्त सारणी में समस्थानिकों की स्थिति समान है, यानी कि एक ही स्थान है, अथवा एक ही तत्व के एक से अधिक समस्थानिकों को एक ही स्थान दिया गया है, क्योंकि समस्थानिकों में परमाणु संख्या क्या होती है? समान होती है, जबकि द्रव्यमान क्या होता है उनका अलग होता है। और आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को उनके परमाणु संख्या के आधार पर वर्गीकृत किया गया है, तो एक ही स्थान मिलेगा इनको, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है बेटा इसका कि यहाँ पर कोबाल्ट और निकल के स्थान कैसे निर्धारित किए गए, यानी कि आधुनिक आवर्त सारणी में उनको कैसे स्थान दिया गया, ठीक है, क्योंकि उनके द्रव्यमान में क्या थी बेटा, एक उल, उनका अपोजिट था, संख्या कम और द्रव्यमान ज़्यादा था, ठीक है, जिसकी कम संख्या उसका द्रव्यमान ज़्यादा, जिसका द्रव्यमान ज़्यादा उसकी संख्या कम, ठीक है। तो आधुनिक आवर्त सारणी में कोबाल्ट और निकिल को उनकी परमाणु संख्या के आधार पर वर्गीकृत किया गया, इसलिए कोबाल्ट को निकिल से पहले स्थान दिया गया, ठीक है, क्योंकि कोबाल्ट की परमाणु संख्या क्या है, सत्ताईस है, जबकि निकिल की परमाणु संख्या क्या है, अट्ठाईस है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ बेटा आपको ये अच्छे से समझ आ गई होगी, और अगर आपको समझ आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर कर देना बेटा, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। अपना जो नेक्स्ट टॉपिक होगा हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.